Hello everyone, Welcome back to our YouTube channel आज इस वीडियो में विलोम सब्दों को जानेंगे और बहुत आसान तरीके से जानेंगे तो अगर इस वीडियो पर पूरा आप बने रहें तो आपको बहुत आसानी से सारे विलोम सब्द याद हो जाएंगे तो अगर आपको यह चैनल आपको पसंद आए तो लाइक, सेर और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि जो भी वीडियो हम डालें वह आप तक पहुंच जाएंगे और चलिए सब्द और विलोम सब्दों को जानेंगे तो अल्प का विलोम क्या होता है? अल्प का विलोम होता है अधिक अल्प का विलोम अधिक, अल्पायू का विलोम दिरगायू अपेच्छा की उपेच्छा, अपेच्छा का विलोम क्या होता है? उपेच्छा होता है अतिवरेष्टि का अनावरेष्ट अतिवरेष्टि का विलोम क्या होगा तो अनावरेष्ट होगा अधिक का नियोन अनिमार का विलोम बैकल्पिक होता है आगामी का विलोम गत होता है आगामी का गत होता है आधिका अंत होता है आधिका विलोम अंत होता है आग्रह का दुराग्रह होता है आग्रह का विलूम दुराग्रह होता है आयात का निर्यात होता है आरंभ का अंत होता है आहमान का विसरजन होता है आहमान का विलूम क्या होता है तो विसरजन होता है इच्छा का विलूम अनिक्षा होता है उचित का विलोम अनुचित होता है उचित का विलोम क्या होगा तो अनुचित होगा उदार का विलोम संकीड होगा या अनुदार होगा उदार का विलोम संकीड या अनुदार होगा उपकार का विलोम अपकार होगा उपकार का विलोम क्या होगा अपकार होगा उपाय का निरूपाय, उपाय का विलोम क्या होगा तो निरूपाय होगा, उपर लिखित का विलोम क्या होगा तो निमलिखित होगा, उतार का विलोम चढ़ा होगा, उर्वर का विलोम क्या होगा तो उशर होगा, उशर का विलोम शीत होगा, एकता का विलोम अनेकता होगा, एक्चिक का विलूम अनैक्चिक होगा, एक्चिक का विलूम क्या होता है, तो अनैक्चिक होता है, कड़वा का विलूम मिठा होगा, कड़वा का विलूम मिठा होगा, एक बार फिर से इस विलूम शब्द को दोराएंगे, अलप अधिक, अलपायो, दीरघायो, अपेच्छा, उपेच्छा, अतिवरेश्ट, अनावरेश्ट, अधिक नियोन, अनिमार वैकलपिक, आगामी, गत, आधी अंत, आग्रह, दुराग्रह, आयात, निर्यात, आरंभ, अंत, आहवान, विसरजन, एक्छा, अनेक्छा, उचित अनुचित, उद्दार, शंकीड या अनुदार उद्दार का क्या होगा, उदार का क्या होगा, संकीड या अनुदार उपकार, अपकार, उपाय, निरुपाय, उपरलिखित, निमलिखित उपरलिखित का विलोम होगा, निमलिखित उतार, चड़ाओ, उर्वर, उशर, उश्ड, शीत, एकता, अनेकता, एक्षिक, अनेक्षिक, कडवा, मीठा Thank you for watching this video, मिलते हैं next video में